इन दौरी चटोरों के लिए 56 दुकान काया कल्प के बाद एक बार फिर तयार हुई थी स्मार्ट सिटी के तहर शहर के सबसे फीमस जगा 56 दुकान को नया रूप दिया गया था जहां लाइट और साउंड के बीच लोग स्वादिष्ट व्यंजरों का स्वाद चखने लगे थे नगर निकम ने स्मार्ट सिटी के तहर चपन दुकान का काया कल्प किया था लेकिन इंदौरी चटोरों की जुबान पर अभी स्वाद का रंग चड़ना शुरू ही हुआ था कि इस लोगडाउन ने सारे रंग में भंग डाल दिया लेकिन हम आपके लिए आज एक खास खबर लेकर आए हैं यह है कि लोगडाउन जरा खुल तो जाने दीजिए फिर चपन में है आपके लिए सर्प्राइज मध्यविदेश के आर्थिक राजधानी कही जाने वाला इंदौर शहर अपनी स्वाच्छता को लेकर अपनी पहचान देश नहीं बल्कि विदेशों तक बना चुका है और आपको बता दें कि यहां के लोगों को चटोरा भी कहा जाता है क्योंकि इन दौर शहर में मौजूद चपन दुकान जो कि अपने स्वाधिष्ट विदेश तक जाना जाता है जो भी व्यक्ति एक बार यहां का स्वाध चखले वो बिना खाए नहीं रह सकता इसलिए शहरवासियों को चटोरा भी कहा जाता है इन दौरी चटोरों के लिए छपन दुकान काया कल्प के बाद एक बार फट दया है स्मार्ट सिरी के तहट शहर के सबसे फेमस चपन दुकान को नया रंग रूप दिया गया है जहां लाइट और साउंड के बीच लोग स्वाधिश वियंजरों का स्वाध चखेंगे इसे विदेश की तर्च पस सुव्यवस्तिक ढंग से बनाया गया है जो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है पहले की अपेक्षा यहां पर साउंड सिस्टरम LED टीवी लोगों के बैठने के लिए अच्छे व्यवस्ता और पेड पोधे और आकरशक लाइट लगाए गई है ताकि यहां आने वाले किसी व्यक्ति को कोई भी परिशानी नहीं हो ऐसा लग रहा है कि हम विदेश में है चपन अपने नए अंदास के साथ आप लोगों के लिए बिलकुल तैयार है तो अगर आपने भी अभी तक चपन का स्वार नहीं चखा है तो जैसे ही लोगडाउन खुलता है पहुच जाईएगा और हाँ चपन में जितनी भी चीज़े हैं ना सब खाना कुछ भी मिस मत करना